नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त सी ए हरीश गौड़ आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं theindianpulse में। दोस्तों, आज हम फिर लेकर आए हैं MCA से रिलेटेड आने वाली परेशानियों के इशू को लेकर। दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने अपना वर्जन 3 मतलब V3 पोर्टल लॉन्च किया और जब से ये पोर्टल लॉन्च हुआ है 5 मार्च से, तभी से इस पोर्टल पर कोई भी काम नहीं हो पा रहा है। ये LLP के लिए एक अलग ही फंक्शनैलिटी लेकर आए जिसमें हर एक LLP को अपनी इंडिविजुअल Login बनाना जरूरी है, उसके बाद ही वो अपना कोई फॉर्म फाइल कर पाएंगे। लेकिन जैसे ही इंडिविजुअल Login बनाने जाते हैं, ना तो इंडिविजुअल Login ही बन पा रही है, बिजनेस यूजर के नाम पर वहां पर कोई भी Login क्रिएट नहीं हो पा रही है। आप हमारी स्क्रीन पर देख सकते हैं और हमारी स्क्रीन पर आप देखेंगे कि कैसे हम लोगों ने कोशिश की एक बिजनेस यूजर के तौर पर अपनी प्रोफाइल क्रिएट करने की LLP की, लेकिन हम प्रोफाइल क्रिएट करने में नाकाम रहे। तो ये परेशानी आ रही है। इसके साथ-साथ ही LLP के जिन फॉर्म्स की ड्यू डेट है, चार्ज क्रिएशन के फॉर्म की अगर हम बात करें, हम एक चार्ज क्रिएशन का फॉर्म भर रहे थे, फॉर्म 8, और उसमें भी हमें बड़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है। प्री स्क्रूटनी तक नहीं हो पा रही है और फॉर्म कह रहा है कि प्री स्क्रूटनी वर्जन 3 के अंतर्गत ही होगी, अदरवाइज प्री स्क्रूटनी नहीं होगी। जैसा कि आप डिस्प्ले पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर ये एरर आ रही है, प्री स्क्रूटनी नहीं हो रही। तो ये सब परेशानियां MCA के पोर्टल पर आ रही हैं। जितने भी कंसल्टेंट, चाहे कंपनी सेक्रेटरी हैं, चाहे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के साथ डील कर रहे हैं, जो भी स्टेक होल्डर्स हैं, सभी के सामने इस समय ये परेशानी है कि वो अपने वर्क कैसे निपटाएं। जो भी ग्लिचेस हैं इस वेबसाइट को लेकर के, उन्हें दूर करना भी आपकी जिम्मेदारी बनती है। तो आपसे हमारी यही रिक्वेस्ट है कि आप जल्द से जल्द हमारे इन इशू पर विचार कीजिए, क्योंकि वर्जन 3 आपका बिल्कुल भी काम नहीं कर पा रहा है। वैसे भी हमारे पास में पुरानी वेबसाइट सही काम कर रही थी, आपको वर्जन 3 लाने की कोई भी आवश्यकता नहीं थी। लेकिन ठीक है, आप इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के नाम पर वर्जन 3 लेकर अगर आ रहे हैं तो हम आपसे उम्मीद करते हैं कि आप हमें कुछ पहले से बेहतर देंगे, ना कि पहले से वर्स देने वाले हैं। तो उम्मीद यही है आपसे कि आप हमारी इस रिक्वेस्ट को मानेंगे, या तो इस वर्जन 3 के साथ कोई प्रोटोटाइप फैसिलिटी हमें प्रोवाइड कराइए ताकि हम अपने कामों को निपटा सकें, या फिर इसे पोर्टल के जो भी ग्लिचेस हैं उन ग्लिचेस को दूर करेंगे। तो आज इस वीडियो को बनाने का हमारा मकसद यही है, और जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि मिनिस्ट्री तक हमारी ये बात पहुंचे। हम इस वीडियो को टैग कर रहे हैं मिनिस्ट्री के पास भी और हमारी माननीय फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी के पास भी, ताकि वो लोग भी देखें कैसे प्रोफेशनल्स के टाइम के साथ मजाक किया जा रहा है सिर्फ इस पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पर। खैर, आज के लिए हम इतना ही। आपकी और परेशानियों को लेकर हम फिर से आएंगे एक नए इशू के साथ में। theindianpulse, आपकी आवाज।
सरकार तक पहुंचाता रहेगा। तो आप हमारे साथ में बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, thank you very much.